मैंने तेरी दुआ सुनी और तेरे आँसू को देखा है। यशायाह नबी का सहीफ़ा, उसका अड़तीस बाब, एक से आठ और इक्कीस से बाईस आयात। उन दिनों में हिज़किय्याह मौत के मर्ज़ से बीमार हुआ तो अमूस का बेटा यशायाह नबी उसके पास आया और उससे कहा, खुदावंद यूँ फरमाता है कि अपने घर की बाबत वसीहत कर, क्योंकि तू मर जाएगा और ना जिएगा। तब हिज़किय्याह ने अपना मुँह दीवार की तरफ फेरा और खुदावंद से दुआ करके कहा, ए खुदावंद, याद रख कि मैं किस तरह तेरे सामने रास्ती से और दिल की सलामती से चला और कैसे मैंने तेरे आगे वो काम किया जो तेरी निगाह में नेक है। और हिज़किय्याह बड़ी शिद्दत से रोया। तब खुदावंद ने यशायाह से हम कलाम होकर कहा, जा और हिज़किय्याह से कह कि खुदावंद तेरे बाप दाऊद का खुदा यूँ फरमाता है कि मैंने तेरी दुआ सुनी और तेरे आँसू को देखा, और देख, मैं तेरे दिनों पर पंद्रह बरस बढ़ाऊँगा और तुझको और उसके शहर को अश्शूर के बादशाह के हाथ से छुड़ाऊँगा और इस शहर की हमायत करूँगा। मैं दर्जों के साए को जो आहाज़ की धूप घड़ी में नीचे गया है, दस दर्जे पीछे हटाऊँगा। पस सूरज जो नीचे गया था, दस दर्जे वापस गया। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो।